सब्सक्राइब करें टेक्नोरेंज यूट्यूब चैनल को बेल आइकन को और पर सेलेक्ट करें लेटेस्ट टेक्नोलोजी से रेलेटेड वीडियोस सबसे पहले पार्ट के लिए दोस्तों कुछ लोगों को ये इशू आ रहा है कि उनका जो है कंट्री चेंज नहीं हो रहा है अभी जो जल्दी भी लाईक कर दे और दोस्तों प्लीज वीडियो पे कमेंट जरूर किया करें जिससे हमें मोटिवेशन मिलता है और भी ऐसी ही वीडियोस बनाने के लिए तो सबसे पहले मैं आपको दिखा देता हूँ कि आपको क्लोन कैसे बनाना है और किस version का clone बनाना है आपको सामने life सब कुछ करके दिखाऊँगा तो यहाँ पे आपको app cleaner का arm वाला version ही use करना है तो यहाँ पे मैं app cleaner का arm version यहाँ ले लेता हूँ आपको दोस्तों क्या करना है Starmember Light का 7.9.0 version जो है use करना है तो देखे दोस्तों यहाँ पे जो है 7.9.0 वर्जिन जो है स्टार मिकल लाइट का यहाँ पे यह दिख रहा है मैं इसको ही यूज करने वाला हूँ और इसके लिए आपको सिंपली क्लो नंबर यहाँ से दे देना है इसके बाद में OK कर देना है इसके बाद में Randomize Build Props को On कर लेना है केवल दो Option यहाँ पे On करने है Privacy Option में इसके बाद में दोस्तों आपको Developer Option में केवल Hide Developer Mode On करना है बाकि कुछ भी On नहीं करना है और दोस्तों एक चीज़ धियान रखना अगर आपका device का location on है तो सबसे पहले आप अपना location जो है यह आफ कर ले यहाँ से location जो यहाँ पर दिखाता है अगर आपने location on करके रखा है तो इसको off कर लिया ठीक है नहीं तो आपका हो सकता है इस वज़े से भी दिखाता है कि यह आपके region में जो है ignore crush on कर लेना है google play service workaround on करना है hide google play service on करना है साथी साथ यहाँ पर आपको safe mode जो है on कर लेना है बस इतनी settings आपको करनी है इसके बाद में इसका simply एक clone ready कर लेना है तो clone यहाँ पर मैं ready कर लेता हूं वीडियो को तब तक कर लेता हूं इसकी तो यहाँ पर देखे सक्सिसफुली जो है हमारा starmical light का clone जो है install हो गया है अब यहाँ पर हमको एक account बना लेना है email मैं यहाँ पर कौन सा use करने वाला हूं more email पर जाऊंगा और यहाँ पर मैं अपना ही techno mail application यूज़ करूंगा email लेने के लिए तो यहाँ पर देखे हमारा channel भी यहाँ से आप subscribe कर सकते हैं अब techno mail में आपको कुछ setting करनी है और setting क्या क्या करनी है मैं आपको यहाँ पर बदा देता हूं यह setting आप जरूर कर लें तो यहाँ पर जैसे ही आप address पर जाएंगे तो यहाँ पर दोस्तों आपको यहाँ पर दो तीन option दिख जाएंगे जिसमें आपको सबसे पहले number पर दिख जाएगा create an address automatically और एक option दिख जाएगा designate an address ठीक है तो आपको designate and address पे जाना है और यहाँ पे domain setting पे जाना है domain setting पे जैसे ही आप जाएंगे तो यहाँ पे देखे दोस्तों बहुत सारे option on होंगे आपको सारे option जो है on नहीं करने है केवल आपको .com वाले जो भी domain name है जिसके last में .com लिखा हुआ है केवल यही वाले domain name आपको on करने है तो जैसे सबसे पहले वाला जो है इसमें last में .com लिखा हुआ है इसके बाद में यहाँ पे .com है जो भी .com वाले हैं इनको on कर लेना है simply आपको और यहाँ पे .pink वाला जो है इसको भी आपको on कर लेना है यह सारा को setting करने के बाद में simply आपको फिस से चले आना है address वाले page पे और यहाँ पे आपको create and address automatically पे click कर देना है दोस्तों तो यहाँ पे जो भी आपको email मिलेगा उसके last में दिखे .com ही आपको मिलेगा तो simply एक email को मैं copy कर लेता हूँ और इस email को यहाँ पे paste कर देता हूँ paste करने के बाद में next कर देना है और next करने के बाद में सीधे यहाँ पे चले आना है अपने inbox में आ जाना है और inbox में जो है login bit star medical light आ गया है इसको आपको accept कर लेना है chrome browser से click करके तो यहाँ पे जैसे इसको आप verification सकसीड हो गया है यहाँ पिख्षी है इसका password ढाल देना है तो मैं यहाँ पे password ढ़न देता हूँ और password ढ़नने के बाद में दोस्तों आपको simply कर ना क्या है इसको done कर देना है done करने के बाद में यहाँ पे name और जो कुछ भी फिल करना है फिल कर लेजिए आप यहाँ पे दोस्तों मैं आपको country चेंज करके दिखाऊंगा और वो event भी आपको open करके दिखाऊंगा तो यहाँ पे आपको simply आना है अपनी profile पे और profile पे आने के बाद में यहाँ पे आपको अपनी profile की settings में जाना है दोस्तों यहाँ पे general setting में जाना है और यहाँ पर देखिए आपका country और region जो है दिखा रहा है आपको simply इस पर चले जाना है और यहाँ पर आपको लगा लेना है ब्राजील वाला event है तो ब्राजील पर click करके okay कर देना है देखिए यहाँ पर country सेट हो गया है अभी आपको मैं event भी दिखा देता हूँ event मेरा कहाँ पर है तो यहाँ पर जैसे ही हम जाएंगे तो यहाँ पर आप देख सकते हैं सबसे नीचे यहाँ पर यह event जो है दिख रहा है और इसको आपको click करके open कर लेना है और जैस यहाँ पर प्लस की आइकन पर करके और party room को level 1 पर upgrade कर देना है अपग्रेड करने का मैं आप लेड़ी वीडियो बता बना दिया है उसको आप देख लिए और जैसे ही आप अप अप्ग्रेड कर लेते हैं तो जैसे ही event खतम होता है event जैसे ही यह खतम होगा उसके बाद में आ नेक्स्ट वीडियो में अब तक लिए चेहिन उवन्द मात्रम